नमस्कार व्यूअर्स, मैं हूं अमीश देवगन और आप देख रहे हैं न्यूज़ 18। मेरे साथ मौजूद हैं भारतीय जनता पार्टी के सारथी यानी भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा। नड्डा जी, आपका अभिनंदन है न्यूज़ 18 पर।
नमस्कार नमस्कार।
प्रधानमंत्री मोदी ने कहा 400 पार का जो नारा है वो विपक्ष को फंसाने के लिए था। ये स्ट्रैटेजी क्या सफल भी हुई है एक तरह से? अब डिस्कशन ये हो रहा है कि 400 पार आएंगे मोदी, नहीं आएंगे, bjp कितनी आएगी। क्या ये सिर्फ नारा था या वाकई 400 लाल पार लाने की प्लानिंग भी है?
नहीं, भारतीय जनता पार्टी ने तय किया था कि हम एक लक्ष्य लेकर के चलेंगे और वो लक्ष्य बड़ा होना चाहिए, और वो लक्ष्य हम लोगों ने 400 पार यानी 370 के आसपास भारतीय जनता पार्टी की सीटें आएं और बाकी एनडीए की, और हम 400 पार करें, और उसी लक्ष्य को लेकर के हम चले। यह इसमें जो प्रधानमंत्री जी ने कहा वह उस उनका कहने का जो अभिप्राय भी है वो ये है कि शुरू में हमारा विपक्ष इसी बात पर उलझ गया कि 400 पार नहीं करेंगे, 400 पार नहीं करेंगे, यानी हम 400 पार लायक हैं, ये उन्होंने इनडायरेक्टली कमिट कर लिया, और वह हमारी पोटेंशियलिटी, हमारा पोटेंशियल 400 पार करने वाला है, और उसको वो डिबेट करते रहे, और उनको ये पता ही नहीं चला कि उन्होंने ही इस बात को स्थापित कर दिया भारत की जनता में कि भारतीय जनता पार्टी इतना सामर्थ्य रखती है कि वो कर भी सकती है, इसीलिए उसको वो नकारने का प्रयास करते रहे दो तीन।
जी, लेकिन लेकिन उन्होंने फिर उलझा भी दिया। उन्होंने बोला कि ये 400 पार इसलिए चाहिए कि bjp आरक्षण को ही समाप्त करना चाहती है, एक नैरेटिव बिल्डिंग करी।
ये ये देखिए, कांग्रेस का, इंडिया अलायंस का और ये सभी पार्टियों का शुरू से ये रवैया रहा है, they never play a positive game, क्योंकि इनके पास कोई एजेंडा नहीं है, ये शून्य है, they are blank.
लेकिन लेकिन bjp भी ट्रैप हो गई इस एजेंडे के अंदर।
नहीं, कोई ट्रैप नहीं हुई। हमें मालूम है कि इस तरीके के षड्यंत्र रचते रहेंगे और हमको उन षड्यंत्रों को स्पेड स्पेड लोगों के सामने स्पष्ट करना है।
लेकिन एक इकोसिस्टम ने इसको एक बड़ी खाद पानी भी दी।
वो तो इकोसिस्टम इसी खाद पानी पर ही तो जीवित है पिछले सत्तर साल से, जो एक परिवार को आगे बढ़ाने के लिए हर तरीके से लगी रही है, यही इकोसिस्टम तो है।
क्या
और इसी इकोसिस्टम से लड़ करके पिछले दस वर्षों से मोदी जी भारत के प्रधानमंत्री बने हुए हैं और मजबूती से हर कदम में आगे बढ़ रहे हैं, और वो तीसरी बार भी प्रधानमंत्री बन रहे हैं।
जी, मेरा अगला सवाल है कि मोदी सरकार 10 साल पूरे कर चुकी है अपने, और world wide around the globe, ये सवाल मैंने देश के गृह मंत्री से भी पूछा था, world wide around the around the globe हमने देखा है कि 10 साल बाद सरकारें रिपीट नहीं होती। हालांकि यूपीए का नंबर मेरे पास है, कांग्रेस ने 2004 में उनको 145 सीटें मिली, 2009 में उनके पास 206 सीटें मिली और 2014 में हमने देखा वो 44 पे आ गए। वर्ल्ड वाइड हमने तीसरी बार सरकार को रिपीट होते हुए नहीं देखा। तो बतौर bjp के प्रेसिडेंट, राष्ट्रीय अध्यक्ष, क्यों सरकार रिपीट होगी तीसरी बार?
ऐसा है ऐसा है पहली बात कि भारतीय जनता पार्टी और हमारे नेता सम्माननीय नरेंद्र मोदी जी और उनके नेतृत्व में हम सत्ता पर बैठ करके भोगने नहीं आए हैं, हम सत्ता पर बैठ करके लोगों की सेवा करने के लिए आए हैं और लोगों का दुख, दर्द, तकलीफ उसको दूर करने के लिए आए हैं।
जी।
और प्रधानमंत्री मोदी जी ने पिछले 10 वर्ष नहीं 12 वर्ष गुजरात के और 10 वर्ष यहाँ के हम जोड़ लें, उन्होंने दिन रात पल पल एक एक घड़ी उन्होंने जीवन का, भारत की जनता की तस्वीर, तकदीर बदलने के लिए, उनको सशक्तिकरण करने के लिए, उनको एम्पावर करने के लिए, देश को आगे ले जाने के लिए हर पल लगाया है। तो दोनों के सोच में अंतर है।
लेकिन आजकल विपक्षी नेता कई सेफोलॉजिस्ट बन गए हैं। मैं एक एक करके नाम लेता हूं। अखिलेश कहते हैं कि bjp को 140 सीटें मिलेंगी, राहुल गांधी 150, arvind kejriwal 220, मल्लिकार्जुन खड़गे ने दावा किया है, उन्होंने बोला कांग्रेस की 270 आ रही है। और एक नेता तो ऐसे हैं, मैं उनका नाम क्या लूं, वो पहले सेफोलॉजिस्ट थे, फिर एक पार्टी में गए, वहां से लात पड़ी तो बाहर आ गए। अब हालांकि वो दबे शब्दों में कह रहे हैं कि एनडीए 260-70 पे पहुंच सकता है। तो मतलब ये सारे आंकड़े मैंने आपके सामने रखे हैं, आपका टेक क्या है?
ऐसा है, ये कोई इन्होंने कोई जमीन और धरती से कनेक्टेड लोग नहीं है, मैं बहुत जिम्मेवारी के साथ कह रहा हूं। ये अपने खुशनुमा इनको रखने वाले लोगों के साथ घूमने वाले लोग हैं और वो इनको गलतफहमी में रख, रखने वाले लोग हैं और इनमें भी कोई एकमतता नहीं है। यानी you can understand the seriousness with which what seriousness they are talking. इनकी इच्छा है कि bjp अच्छा ना करे, तो मुंगेरी लाल के हसीन सपने ये देखते हैं।
अखिलेश जी ने तो एक रिपोर्टर को बोला कि उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी और कांग्रेस की, यानी दो लड़कों की जोड़ी की 79 सीट्स आएंगी, एक बनारस उन्होंने बोला, उन्होंने कोट अनकोट क्योटो की सीट हो सकता है bjp जीत जाए।
ऐसा है, मैं उसमें भी कहना चाहूंगा, यही दो लोगों ने एक फिल्म बनाई थी ना 2017 में, और फिर वो फ्लॉप हुई थी, बुरी तरीके से फ्लॉप हुई थी, और फिर ये बिछड़ गए थे। फिर दो भाई वापस मिले हैं आपस में, दोनों शहजादे। ठीक है, गम भुलाने के लिए गालिब ख्याल अच्छा है, 4 तारीख को उससे दूध का दूध पानी।
2019 में आप भी उत्तर प्रदेश के प्रभारी थे, सपा और बसपा का एक बहुत जबरदस्त अलायंस था, आरएलडी भी थी। इस बार आपको उत्तर प्रदेश का नंबर कैसा दिखाई देता है?
हमें
अखिलेश जी को 79 अपना दिखाई दे रहा है,
हाँ वो ठीक है, भारतीय जनता पार्टी 2019 से ज्यादा सीटों से 2024 में उत्तर प्रदेश में आएगी।
आप कह रहे हैं कि तिरसठ से ज्यादा सीटें आएंगी।
जी
क्या आपको लगता है कि इस चुनाव को आप विकास से तुष्टिकरण की तरफ ले गए और bjp ने आरोप लगाया कि कांग्रेस, आपने खुद बोला अपनी एक बाइट में कि कांग्रेस का जो घोषणा पत्र है उसमें मुस्लिम लीग की छाप है।
देखिए, ये बात सच्चाई है। सबसे पहली बात कि मोदी जी ने इस देश की सेवा बतौर प्रधानमंत्री 10 साल, और 10 साल में उन्होंने गांव, गरीब, वंचित, पीड़ित, शोषित, दलित, युवा, किसान, महिला सबकी चिंता की।
और जितने भी प्रोग्राम, जितने भी कार्यक्रम, जितने भी स्कीम्स मोदी जी ने लॉन्च की, उसका एक मंत्र था, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास।
जी।
बहुत प्रयास से और बहुत अथक प्रयास से मोदी जी ने देश की पॉलिटी को, देश के लोगों को एक समरसता में जोड़ने का काम किया। और कभी उन्होंने नहीं कहा कि प्रधानमंत्री आवास योजना से इतने मुसलमानों को घर बने हैं। कभी उन्होंने नहीं कहा कि उज्ज्वला योजना में इतने मुसलमानों को घर रखे। दस साल ऑन रिकॉर्ड है।
जी।
सारे देश को एक एक रूप में ला करके उन्होंने सेकुलरिज्म का एक पॉजिटिव उदाहरण दिया। मैं मैं पूरी बात कर रहा हूं।
लेकिन चुनाव जी।
उन्होंने पूरा उदाहरण देकर के एक पॉजिटिव रूप में इस बात को रखा और उन्होंने इस बात को आगे बढ़ाने का काम किया। कांग्रेस पार्टी ने अपने मैनिफेस्टो में षड्यंत्र पूर्वक, शब्द मेरा सुनिएगा, षड्यंत्र पूर्वक चालाकी से फिर से विभाजन की बीज को बोने का काम किया। फिर मोदी जी को याद दिलाना पड़ा कि ये वो लोग हैं जिनका विश्वस डिजाइन है कि इस देश के संसाधनों पर पहला हक मुस्लिम का है। मैं नहीं कह रहा हूं, डॉक्टर मनमोहन सिंह ने कहा है, और एक बार नहीं कहा, दो बार कहा है।
लेकिन लेकिन जी।
एक मिनट सुनिए। और राहुल गांधी ने वो अपने भाषण में कहा कि माइनॉरिटीज को हम रिजर्वेशन देंगे बारह में।
2012 में।
तो
दो, तो दो, वो कह रहे हैं 2012 में एक बात हुई थी, उसको 12 साल बाद पिक कर लिया गया, प्रधानमंत्री मोदी ने उसका जिक्र किया, हमारे चैनल ने भी उस बाइट को दिखाया। लेकिन मेरा फिर प्रश्न वही है कि मुस्लिम आरक्षण की बात कांग्रेस कह रही है कि हम मुस्लिम आरक्षण नहीं कर रहे, लेकिन हम पे थोपा जा रहा है, ये bjp आरोप लगा रही है,
थोपा नहीं जा रहा है, थोपा नहीं जा रहा है। What do you mean? जब सबको रिजर्वेशन अकॉर्डिंग टू सामाजिक आधार पर होता है, अमीश जी, मैं आपसे पूछना चाहता हूं, जब बाबा साहब अंबेडकर ने संविधान समिति के सामने और कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के सामने जब घंटों डिस्कशन करने के बाद स्पष्ट कर दिया कि धर्म के आधार पर आरक्षण नहीं होगा, तो ये ममता, मोहतरमा ममता दीदी, ये बैकवर्ड की लिस्ट में मुस्लिमों को डाल करके बैकडोर एंट्री करने का, जिसका हाई कोर्ट ने उसको स्ट्राइक डाउन कर दिया, ये क्या अर्थ बताता है?
स्ट्राइक डाउन कर दिया। लेकिन लालू जी
और इस पर कांग्रेस चुप है कि नहीं है? तो कांग्रेस की सरकार ने आंध्र प्रदेश में चार बार बैकवर्ड के हिस्से को, दलितों के हिस्से को मारने का काम किया कि नहीं किया? कर्नाटक में बैकवर्ड का हिस्सा मारने का काम किया कि नहीं किया? और सिद्धारमैया ठाकी छाती ठोक के बोलता है कि ये हम करेंगे, यानी तुम संविधान के खिलाफ काम करो और हम बोले तक नहीं।
नहीं, मैं ये आपकी बात, आप आप फैक्चुअल बात कह रहे हैं, मैं इस बात से एग्री करता हूं कि ये सब कुछ हुआ, लेकिन अगर हम देखें तो क्या आपको लगता है कि कांग्रेस पार्टी, क्योंकि आप बार बार मुस्लिम आरक्षण की bjp बात करिए, लालू यादव ने बोला कि मुस्लिम आरक्षण होना चाहिए, फिर उन्होंने बोला मैंने गलती से ऐसा बोल दिया था, मेरा ऐसा कोई तात्पर्य नहीं, लेकिन bjp ने उसको कई बार रिपीट किया। अब समाजवादी पार्टी के एक वरिष्ठ नेता हैं, उन्होंने बोला कि अगर मुसलमानों को आरक्षण मिल भी जाएगा तो bjp के पास से क्या चला जाएगा?
ऐसा है ना, मैं यही कह रहा हूं, अगर देश निकल जाएगा हाथ से तो क्या चला जाएगा, यही यही ये, ये इसी के बराबर तो है। मुस्लिम लीग ने क्या, मुस्लिम लीग ने मुस्लिम मुस्लिम लीग ने क्या क्या नारा दिया था?
आप कह रहे हैं मुस्लिम आरक्षण हो जाएगा तो देश हाथ से निकल जाएगा?
मुस्लिम लीग का नारा क्या था? Special electorate, special reservation, Pakistan बन गया।
yes yes. एक bjp ने आरोप लगाया कि कांग्रेस जो है वो अगर आएगी तो सबकी संपत्ति को बांट देगी। सैम पित्रोदा साहब का भी इस पर बयान आया। कांग्रेस कह रही कि हमारा ये आइडिया नहीं है, लेकिन bjp आइडिया लाई कहां से है?
राहुल के मुंह से, राहुल ने बोला, उन्होंने बोला कि हम ये फिर से देश के रिसोर्सेज को हम एनालिसिस करेंगे और देश के रिसोर्सेज को रीडिस्ट्रीब्यूट करेंगे। अब इसका कोई और अर्थ होता हो, शायद इटालियन में कोई और अर्थ होता हो तो मैं नहीं जानता, लेकिन भारत और इंग्लिश में और हिंदी में इसका मतलब यही निकलता है कि देश की संपत्ति को हम फिर से रीअसेस करेंगे, उसको हम रिव्यू करेंगे, एक्सरे करेंगे और फिर हम उसको रीडिस्ट्रीब्यूट करेंगे।
एक्सरे करेंगे,
तो उस रीडिस्ट्रीब्यूट करेंगे तो मेरी संपत्ति भी देखेंगे, मेरी जमीनें भी देखेंगे और मेरे पास जो छोटी बड़ी जमीन है उसको लेकर के बांटने का काम करेंगे।
पर बी, पर bjp ने बोल दिया कि इसको ज्यादा, पर प्रधानमंत्री जी जी
एक आधी अंगूठी पहनी है वो भी उतरवाने का काम करेंगे।
जी, लेकिन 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 आपने आपने बड़ा दिलचस्प इसका जवाब दिया, लेकिन एक प्रश्न मेरे दिमाग में आया जी, फैक्चुअल।
दिलचस्प नहीं, फैक्चुअल।
लेकिन आ, आ, फिर bjp ने तो बोला कि आपसे लेंगे, उन्होंने मतलब bjp का कहने का तात्पर्य था बहुसंख्यक से देंगे और अल्पसंख्यकों को दे देंगे, यदि ज्यादा बच्चे वालों को दे देंगे, ये पीएम ने कहा।
ऐसा ना कि उन्होंने कहा ना कि we will give special treatment to Muslims, to minorities, तो इसका अर्थ क्या बनता है, हम क्या सोचेंगे इसमें से? मैं एक तरफ बोलूं कि मैं टॉफी लेकर के आऊंगा, फिर बोलूंगा मैंने मैंने उनके लिए स्पेशल ट्रीटमेंट रखा हुआ है, तो मेरे समझ में नहीं आएगा कि बर्थडे का केक किसको खिलाएंगे।
जी जी, मैं राम मंदिर की बात कर लेता हूं। प्रधानमंत्री मोदी ने मेरे साथ साक्षात्कार किया और उन्होंने पहले भी ये बात को बोला, लेकिन उसमें बहुत स्पष्ट रूप से बोला कि कांग्रेस की प्लानिंग है कि अगर वो सत्ता में आएंगे तो राम मंदिर पर ताला लगवाने का काम करेंगे। उन्होंने कांग्रेस के एक गांधी परिवार के एडवाइजर की बात को कोट करा। क्या आपको लगता है कि आज के युग में कांग्रेस ऐसा बड़ा रिस्क लेगी, अगर सत्ता में आके कांग्रेस एक कर देगी तो कांग्रेस को भी पता है कि इसका रिएक्शन बड़ा जबरदस्त होगा?
ऐसा ना, दिल की बात जुआं पर आ ही जाती है, वो दिल की बात जुआं पर आई है। अब जुआं पर आई है तो उसको आगे लोगों तक समझाना हमारा काम ही है कि दिल के अंदर है क्या।
यही है उनके दिल में।
लेकिन इससे चुनाव पोलराइज करने का प्रयास नहीं है
वो, वो आप क्या, आप, आप सनातन को गाली दें और आप चुप रहें, राम मन, राम के खिलाफ आप एफिडेविट डालें, राम काल्पनिक है, इतिहास इसका, इसका कोई प्रमाण नहीं है, इसका कोई वैज्ञानिक प्रमाण नहीं है, और हम चुप रहें, ये कैसे होगा?
जी।
अब हम राम को लाएंगे कि नहीं लाएंगे?
अच्छा, एक जी,
हम राम को लाएंगे कि नहीं लाएंगे? और फिर लोग बोलते हैं कि जो राम को लाया वो उनको हम लाएंगे, तो हम क्या करें इसमें बताइए। तो
4 जून के बाद ज्यादा चर्चा किसकी होगी, राहुल गांधी की या ईवीएम की?
ऐसा है कि वो ईवीएम की चर्चा करेंगे और चर्चा करने वाले राहुल गांधी होंगे।
जी, bjp की बड़ी चुनौती कौन है, ममता बनर्जी या arvind kejriwal?
ऐसा ये सब एक बराबर है, इसलिए हमारे लिए जो देश को कमजोर करने वाली ताकतें हैं उनमें ये शामिल हैं।
और ये जो है ये थोड़ा पर्सनल सवाल है, ज्यादा पसंद आपकी कौन है, सरकार, सरकार है या संगठन है, ऑर्गेनाइजेशन और गवर्नमेंट?
ऐसा है कि मैं पार्टी का कार्यकर्ता हूं, मुझे जो जिम्मेवारी दी जाती है वो मैं पूरा करता हूं, और पार्टी में हमेशा मैं काम करता रहा हूं। सरकार में रहा हूं तब भी मैं पार्टी का काम करता रहा हूं।
आप हमारे साथ जुड़े और न्यूज़ 18 के साथ आपने हर उस सवाल का जवाब दिया जो देश की जनता आपसे शायद जानना चाहती है। बहुत बहुत शुक्रिया,
धन्यवाद आपका अभिजीत जी, इस बहाने मुलाकात हुई चुनाव के दौरान, बहुत अच्छा लगा।
धन्यवाद।